Hey guys what's up, this is Shivam Mishra. Child development and pedagogy के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम uptet परीक्षा 2016 जो दिसंबर में आयोजित हुई थी उसमें cdp के आए हुए प्रश्नों पर डिस्कशन करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। और पहला प्रश्न है, पियाजे मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? ऑप्शंस हैं भाषा विकास, यौन विकास, संज्ञानात्मक विकास या सामाजिक विकास। जो जीन पियाजे हैं, आइए इनके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। जीन पियाजे, जीन पियाजे ये स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। जीन पियाजे ने टोटल तीन सिद्धांत दिए हैं। एक दिया है इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत, दूसरा इन्होंने दिया है विचार और भाषा के सिद्धांत, तीसरा दिया है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। अब गाइस जो इनका संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में इन्होंने टोटल चार चरण दिए हैं। कौन कौन से? सबसे पहला सेंसरी मोटर स्टेज, जिसकी उम्र इन्होंने बताई है जीरो से दो साल। दूसरा दिया है इन्होंने प्री ऑपरेशनल स्टेज, जिसकी उम्र इन्होंने दो वर्ष से सात वर्ष तक बताई है। तीसरा है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, जिसकी उम्र इन्होंने बताई है सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक। और चौथा है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जिसकी उम्र इन्होंने बताई है ग्यारह साल से अबव, ग्यारह साल से पंद्रह वर्ष तक। तो संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत इन्होंने टोटल चार चरण दिए हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसी न किसी चरण से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रश्न इस तरह से हो से हो सकते हैं कि निम्न में से कौन सा संज्ञानात्मक विकास के चरणों में शामिल नहीं है, या इन इन संज्ञानात्मक विकास के जो चरण दिए गए हैं इनमें से कोई एक चरण देकर के पूछा जा सकता है कि जो इसकी उम्र है वो कौन सी होती है। जैसे आपसे कभी ये पूछा जा सकता है कि जो सेंसरी मोटर स्टेज है इसकी उम्र क्या होती है, या जो प्री ऑपरेशनल स्टेज है इसकी उम्र क्या होती है। इसके अलावा आपसे एक प्रश्न जो आपके इस पेपर में दिया गया है कि जो जीन पियाजे हैं या जीन पियाजे के द्वारा जो कौन सा सिद्धांत दिया गया है निम्न में से या कौन सा नहीं दिया गया है, इस तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो जीन पियाजे ने टोटल तीन सिद्धांत दिए। एक तो नैतिक विकास का सिद्धांत है, दूसरा विचार और भाषा का सिद्धांत है, तीसरा संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत बहुत ही महत्वपूर्ण है। संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अंतर्गत इन्होंने चार चरण दिए हैं। पहला है सेंसरी मोटर स्टेज, जिसकी उम्र जीरो से दो वर्ष है। दूसरा है प्री ऑपरेशनल स्टेज, जिसकी उम्र दो वर्ष से सात वर्ष है। और तीसरा है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, जिसकी उम्र सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक है।
और चौथा है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जिसकी उम्र 11 वर्ष से 15 वर्ष तक है। अब अगर आपसे कभी कदाचित नैतिक विकास का जो सिद्धांत है उसमें कितने चरण दिए गए हैं इसकी बात करें तो इसमें टोटल तीन चरण दिए गए हैं। विचार और भाषा के सिद्धांत के बारे में अगर कभी पूछा जाता है जीन पियाजे के विचार और भाषा के सिद्धांत के बारे में, तो जीन पियाजे ने विचार पर ज़्यादा महत्व दिया है। इन्होंने कहा है कि विचार पहले आता है, भाषा बाद में विकसित होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इन्होंने कितने चरण बताए हैं, तो विचार और भाषा के सिद्धांत में इन्होंने दो प्रकार का डिवीजन किया है। एक तो इन्होंने बताया है अहम केंद्रित भाषा, अहम केंद्रित, और दूसरा इन्होंने बताया है सामाजिक। तो जीन पियाजे से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण बात हो सकती थी सारी मैंने आपसे बता दी है। अब आइए हम अपने प्रश्न पर वापस चलते हैं और हमारा प्रश्न था कि पियाजे मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं। अब ऑप्शंस आप पढ़ेंगे, भाषा विकास, यौन विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास। तो जो जीन पियाजे हैं वो मुख्य रूप से संज्ञानात्मक विकास के लिए जाने जाते हैं। संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत इन्होंने टोटल चार चरण दिए हैं। कौन कौन से? सबसे पहला सेंसरी मोटर, जिसकी उम्र जीरो से दो वर्ष है, और दूसरा है प्री ऑपरेशनल, जिसकी उम्र दो वर्ष से सात वर्ष है, और तीसरा है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल, जिसकी उम्र सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक है, और चौथा है फॉर्मल ऑपरेशनल, जिसकी उम्र ग्यारह वर्ष से पंद्रह वर्ष तक है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में हो जाता है तो इसे कहते हैं। ऑप्शंस हैं ऊर्ध्व अंतरण, क्षैतिज अंतरण, द्विपार्श्विक अंतरण या इनमें से कोई नहीं। अब देखिए ऊर्ध्व अंतरण क्या होता है। जैसे आपने कोई एक स्किल सीखी और जैसे मान लो आपने साइकिल चलाना सीखा और साइकिल चलाने के साथ बाद में आप मोटरसाइकिल चलाना सीख रहे हैं, तो जो स्किल आपने साइकिल चलाने में सीखी थी आप उसका प्रयोग अपने जो ये उच्च वाली स्किल पर सीख रहे हैं उसमें प्रयोग करेंगे। तो इस तरह इसको कहते हैं ऊर्ध्व अंतरण। क्षैतिज अंतरण क्या होता है? क्षैतिज अंतरण वो होता है जैसे कि मान लो आपने गणित के फार्मूले सीखे और वही फार्मूले जब आप फिजिक्स में यूज करते हैं तो इसको क्षैतिज अंतरण बोलते हैं। द्विपार्श्विक अंतरण क्या होता है कि जैसे जिस तरह से आप दाएं हाथ से अपने लिख रहे हैं उसी तरह से अगर आप बाएं हाथ में लिख बाएं हाथ से लिख सकते हैं तब इसको कहते हैं द्विपार्श्विक अंतरण। मतलब कि जब आपके एक भाग को प्रशिक्षण दिया जाता है, शरीर के दाएं हाथ को प्रशिक्षण दिया गया और शरीर का दूसरा भाग भी वही काम, मतलब बायां हाथ भी उसी तरह से प्रशिक्षण प्राप्त कर लेता है, तो इसको कहते हैं द्विपार्श्विक अंतरण। तो इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा तीसरा विकल्प। अगला प्रश्न है, दिए हुए प्राप्तांकों के समूह में जो प्राप्तांक बहुधा सबसे बार आता है उसे खाली स्थान कहते हैं। ऑप्शन है बहुलांक, मध्यमान, मध्यांक या मानक विचलन। तो जो भी प्राप्तांक दिए होते हैं उनके समूह में जो प्राप्तांक सबसे अधिक बार प्रयोग में आता है उसे हम बहुलांक कहते हैं। तो इस प्रश्न का पहला विकल्प सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन खाली स्थान ने किया है। ऑप्शन हैं पावलोव, स्किनर, थॉर्नडाइक या कोलर ने। तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत या क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत ये स्किनर ने किया है। तो इस प्रश्न का दूसरा विकल्प सही उत्तर होगा। अब चूंकि यहाँ स्किनर का उल्लेख आया है, जो क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत है ये बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है, हर बार परीक्षा में इससे प्रश्न आते हैं। तो आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो गाइस ये जो स्किनर है इनका एक सिद्धांत है अनुक्रिया उद्दीपक का सिद्धांत। इसी सिद्धांत का एक और नाम है आर एस थ्योरी। इसी को हम एक और नाम से जानते हैं सबलीकृत अनुक्रिया का सिद्धांत, तथा इसी का एक और नाम भी है क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। इसी का एक और नाम है नैमित्तिक अनुकूलन का सिद्धांत। इसी का एक और नाम भी है, इसका नाम है ऑपरेंट कंडीशनिंग। अगर आपसे कभी यह पूछा जाता है कि स्किनर ने किस पर अपना प्रयोग किया था, तो स्किनर ने चूहे पर अपना प्रयोग किया था। स्किनर का एक और सिद्धांत भी है जिसका नाम है स्किनर का भाषा विकास का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अंतर्गत स्किनर ने टोटल तीन चरण बताए हैं। कौन-कौन से? इसका पहला चरण है अनुकरण, दूसरा चरण है साहचर्य, तीसरा चरण है सबलीकरण। इसीलिए इसको वातावरणीय भाषा का सिद्धांत, क्रिया प्रसूत भाषा का सिद्धांत या अनुकरण भाषा का सिद्धांत या सबलीकृत भाषा का सिद्धांत भी कहा जाता है। तो गाइज स्किनर के बारे में हमें इतने पॉइंट्स जो कि महत्वपूर्ण है याद होने चाहिए। सबसे पहला इनका एक सिद्धांत है अनुक्रिया उद्दीपक का सिद्धांत। इसी का अलग-अलग नाम है, जैसे आर एस थ्योरी, सबलीकृत अनुक्रिया का सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, नैमित्तिक अनुकूलन का सिद्धांत, ऑपरेंट कंडीशनिंग। इसके अलावा इनका एक और सिद्धांत है भाषा विकास का सिद्धांत, जिसके अंतर्गत इन्होंने टोटल तीन चरण बताए हैं। पहला अनुकरण, दूसरा साहचर्य और तीसरा सबलीकरण। इसका अलग-अलग नाम है। इसका एक नाम वातावरणीय भाषा का सिद्धांत है, एक नाम क्रिया प्रसूत भाषा का सिद्धांत है और एक नाम अनुकरण भाषा का सिद्धांत है। तो इतनी महत्वपूर्ण बातें हमें स्किनर के बारे में याद होनी चाहिए। अब आगे हम अपने प्रश्न पे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, अल्बर्ट बंडूरा निम्न में से किस सिद्धांत से संबंधित हैं? ऑप्शंस हैं सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, व्यवहारात्मक सिद्धांत, विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत, विकास का मनोसामाजिक सिद्धांत। तो गाइस जो अल्बर्ट बंडूरा हैं ये सामाजिक अधिगम सिद्धांत से संबंधित हैं। तो इस प्रश्न का पहला विकल्प सही उत्तर होगा। इन्हें आधुनिक संज्ञानात्मक मनोविज्ञान का जनक भी कहा जाता है। अगर आपसे कभी यह प्रश्न पूछा जाता है कि आधुनिक संज्ञानात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है अल्बर्ट बंडूरा को।
इसके अलावा इन्होंने अधिगम के चरण दिए हैं, यह भी कभी परीक्षा में पूछा जा सकता है। टोटल चार चरण दिए हैं। पहला है आदर्श, फिर अवलोकन, फिर धारण और फिर प्रेरणा। जो प्रेरणा है ये दो प्रकार से है, एक तो है सबलीकरण और एक है निर्बलीकरण। तो ये इतनी महत्वपूर्ण बातें हैं अल्बर्ट बंडूरा से संबंधित। अगला प्रश्न है, मानसिक आयु का प्रत्यय दिया है। ऑप्शंस हैं बिने साइमन ने, स्टर्न ने, टर्मन ने, सिरिल बर्ट ने। तो मानसिक आयु का प्रत्यय बिने साइमन ने दिया है। तो इस प्रश्न का पहला विकल्प सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम नहीं है? ऑप्शंस हैं तत्परता का नियम, तनाव का नियम, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम। हमने अपनी पिछली कई वीडियो में इसके बारे में बताया है। ये थॉर्नडाइक का है। थॉर्नडाइक के सीखने के तीन मुख्य नियम दिए हैं। कौन कौन से? उसमें पहला है तत्परता का नियम, दूसरा है प्रभाव का नियम और तीसरा है अभ्यास का नियम। तो इसमें कौन सा शामिल नहीं है इस नियम में? तनाव का नियम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा तनाव का नियम। थॉर्नडाइक बहुत ही महत्वपूर्ण है गाइस। आइए एक बार हम इनको और डिस्कस कर लेते हैं थॉर्नडाइक के बारे में। और थॉर्नडाइक के बारे में हम आज उन चीज़ों पे डिस्कशन करेंगे जिसके बारे में हमने अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस नहीं किया है। जैसे थॉर्नडाइक के तीन सीखने के तीन मुख्य नियम और सीखने के पांच गौण नियम, इसके बारे में हमने अपने पिछले कई वीडियो में डिस्कशन कर लिया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं। अब इसके अलावा थॉर्नडाइक से संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हो सकती हैं उसके बारे में हम आइए डिस्कस कर लेते हैं। गाइज, थॉर्नडाइक को शिक्षा मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। थॉर्नडाइक ने विस्मृति का अनभ्यास का नियम दिया है। थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए हैं चिंतन के आधार पर। कौन कौन से? पहला है स्थूल, दूसरा है सूक्ष्म और तीसरा है प्रत्यय। इसके अलावा इन्होंने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं, मूर्त, स्थूल और सामाजिक। इनकी कुछ महत्वपूर्ण किताबें हैं, जैसे एक का नाम है एजुकेशन साइकोलॉजी, एनिमल इंटेलिजेंस। तो इतनी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं थॉर्नडाइक के बारे में। और इनका एक जो सबसे महत्वपूर्ण है, इन्होंने एस आर सिद्धांत दिया है, एस आर थ्योरी दी है, जिसको ट्राई एंड एरर, त्रुटि और प्रयास का सिद्धांत भी कहा जाता है। इसी एस आर थ्योरी को ट्राई एंड एरर थ्योरी भी कहा जाता है। अब आइए हम अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, सीखने से संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत में पावलोव ने प्रयोग किया। ऑप्शंस हैं बिल्ली पर, कुत्ते पर, बंदर पर या चूहे पर। तो गाइस जो पावलोव थे, पावलोव ने अपना प्रयोग कुत्ते पर किया था। तो गाइस आइए पावलोव के बारे में कुछ डिटेल में और भी बातें हम डिस्कस कर लेते हैं। पावलोव ने अपना प्रयोग कुत्ते पर किया था, इसीलिए इसी अध्ययन के लिए 1904 में इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था। इनके इस सिद्धांत को यस टाइप या उद्दीपक अनुकूलन के नाम से जाना जाता है। इनके ही सिद्धांत का कुछ और भी नाम है, जैसे एक नाम है शास्त्रीय अनुकूलन सिद्धांत, इसी का एक नाम है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, इसी का एक नाम है संबद्ध अनुक्रिया सिद्धांत, इसी के नाम है अनुकूलित प्रत्यावर्तन सिद्धांत। पावलोव की एक किताब है, कभी आपसे कदाचित ये भी परीक्षा में पूछी जा सकती है, जिसका नाम है कंडीशंस रिफ्लेक्स। अब गाइस आइए हम पावलोव का जो सिद्धांत है ये किस तरह से इन्होंने प्रयोग किया था उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। इन्होंने टोटल चार चरण में अपना ये प्रयोग पूरा किया था। सबसे पहले इन्होंने एक कुत्ता लिया जिसको भोजन दिया, तो भोजन दिया तो उसका जो लार था वो टपकने लगा। सबसे पहले इन्होंने भोजन दिया। इसके बाद में दूसरा जो स्टेप है उसमें इन्होंने घंटी की आवाज़ लगाई, तो जो कुत्ता था उसका लार नहीं टपका लेकिन वो भौचक्का रह गया। फिर तीसरे स्टेप में क्या किया कि इन्होंने पहले घंटी बजाई, फिर इसके बाद में इन्होंने भोजन दिया, तो घंटी बजाई और फिर भोजन दिया तो कुत्ते का लार टपकने लगा। इसके बाद में चौथे स्टेप में क्या किया कि इन्होंने घंटी तो बजाई लेकिन भोजन नहीं दिया, तो इसके बावजूद भी जो कुत्ता था उसका लार टपकने लगा। तो यही इन्होंने प्रयोग किया था, इसी का नाम उद्दीपक अनुकूलन सिद्धांत कहा गया है। तो इतनी कुछ बातें हमने पावलोव के बारे में सीखी। आइए हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, सूझ द्वारा सीखने का सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। ऑप्शंस हैं थॉर्नडाइक ने, कोहलर ने, पावलोव ने या वुडवर्थ ने। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा कोहलर ने। कोहलर का जो सिद्धांत है उसे ही सूझ का सिद्धांत कहा जाता है। तो आइए कोहलर के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो ये जो कोहलर हैं इनके सिद्धांत को सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत या इंसाइटफुल लर्निंग कहा जाता है। इनके सिद्धांत के कुछ और भी नाम हैं, कदाचित आपसे ये भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। जैसे एक नाम है इसका समग्रवाद, एक नाम है इसका संपूर्णवाद, एक नाम है इसका अवयवीवाद। तो यह भी हम ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है। ऑप्शन है प्रेरणा, संवेदना, सीखना या प्रत्यक्षीकरण। तो कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है प्रेरणा। अगला प्रश्न है, विस्मृति कम करने का उपाय है। ऑप्शन है सीखने की कमी, सीखने की त्रुटिपूर्ण विधि, अगला है पाठ की पुनरावृत्ति और स्मरण करने में कम ध्यान देना। तो स्मृति कम करने का जो उपाय है वो है पाठ की पुनरावृत्ति। अगर आप पाठ की पुनरावृत्ति करते रहेंगे तो जो विस्मृति है वो थोड़ी कम हो जाएगी। अगला प्रश्न है, क्रोध हुआ भय प्रकार है। ऑप्शन है अभिप्रेरणा के, संवेग के, परिकल्पना के, मूल प्रवृत्ति के। देखिए थोड़ा कंफ्यूजिंग सा प्रश्न आपको लग सकता है क्योंकि जो मूल प्रवृत्ति के बारे में थोड़ा देख लीजिए पहले। मूल प्रवृत्ति, मूल प्रवृत्ति की संकल्पना मैकडूगल ने दी है। जो मैकडूगल हैं इन्होंने टोटल चौदह प्रकार के संवेग बताए हैं और इन प्रत्येक चौदह संवेगों के लिए एक मूल प्रवृत्ति है, यानी टोटल चौदह चौदह मूल प्रवृत्तियां हैं। अब जब आप इन चौदह संवेगों के बारे में साथ ही साथ उन संवेगों से संबंधित मूल प्रवृत्तियों के बारे में जानेंगे तभी आप इस प्रश्न का सही उत्तर कर सकते हैं। तो आइए हम देख लेते हैं। तो मैकडूगल से संबंधित हमने काफ़ी सारी चीज़ अपनी पिछली वीडियोज में डिस्कस कर रखी है। इस वीडियो में हम स्पेशली उनकी जो मूल प्रवृत्तियां हैं, उनके जो संवेग है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप नोट करना चाहें तो नोट कर लें। सबसे पहले लिखेंगे संवेग, फिर इसके बाद में लिखेंगे मूल प्रवृत्ति। तो गाइस नोट कीजिए या आप देख लीजिए केवल इनके संवेग, जो संवेग इन्होंने चौदह दिए हैं। सबसे पहला संवेग इन्होंने दिया है डर, भूख, घृणा, स्वामित्व, कृतिभाव, आश्चर्य, क्रोध, कामुकता, आत्माभिमान, करुणा, वात्सल्य, हीन भावना, एकाकीपन। तो ये टोटल चौदह संवेग दिए गए हैं मैकडूगल के द्वारा। अब इन सब की अलग-अलग मूल प्रवृत्तियां होती हैं। जैसे डर की मूल प्रवृत्ति पलायन है। इसको याद कैसे करेंगे आप? जैसे ऐसे ही ध्यान रखिए कि जैसे आपको डर लगेगा तो क्या करेंगे, पलायन कर जाएंगे। अगर आपको भूख लगेगी तो क्या करेंगे, अगर भूख लगेगी तो भोजनान्वेषण करेंगे, यानी भोजन की खोज करेंगे। तो भूख की मूल प्रवृत्ति भोजनान्वेषण है।
घृणा की मूल प्रवृत्ति क्या है? तो घृणा अगर आपसे किसी किसी से घृणा होगी तो क्या करेंगे? निवृत्त कर देंगे, उससे छोड़ देंगे। तो घृणा की जो मूल प्रवृत्ति है वो है निवृत्ति। फिर स्वामित्व का, स्वामित्व की जो मूल प्रवृत्ति है वो संचय प्रवृत्ति है। ऐसे कृति भाव की, कृत भाव की रचनात्मकता है। आश्चर्य की, आश्चर्य की जिज्ञासा है। क्रोध की, क्रोध की ईप्सिता है। एक यहाँ पे और है आमोद। कामुकता की, कामुकता की कामवासना है। आत्म अभिमान की आत्मगौरव है। करुणा की शरणागति है। वात्सल्य की पुत्र कामना है। हीन भावना की दैत्य है। एकाकीपन की सामूहिकता है और आमोद की हास्य है। तो ये टोटल चौदह मूल प्रवृत्तियां दी गई हैं मैकडूगल के द्वारा। टोटल चौदह संवेग दिए गए हैं और प्रत्येक संवेग के लिए एक एक मूल प्रवृत्तियां हैं। तो अब आइए हम अपने प्रश्न पर वापस आते हैं। अब आपने देखा कि जो क्रोध और भय है ये संवेग है जो कि मैकडूगल के द्वारा दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा दूसरा विकल्प। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, दूसरे व्यक्ति से बाह्य व्यवहार की नकल करना है। ऑप्शन है सीखना, अनुकरण, कल्पना या चिंतन। तो दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल करना अनुकरण है। अगला प्रश्न है, यदि पूर्व ज्ञान व नए अनुभव नए प्रकार से सीखने में सहायता करते हैं तो उसे कहते हैं। ऑप्शन है नकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, प्रशिक्षण स्थानांतरण या सीखना। तो यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहायता करते हैं तो उसे हम सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण कहते हैं। तो इस प्रश्न का बी विकल्प सही होगा। अगला प्रश्न है, सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण रखने की असफलता को कहते हैं। ऑप्शन है कल्पना, स्मृति, विस्मृति या ध्यान। तो सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण रखने की असफलता को असफलता को विस्मृति कहते हैं, विस्मृति कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा तीसरा विकल्प विस्मृति। अब ये कथन है एक मनोवैज्ञानिक का। अब अगर कभी आपसे ये पूछा जाए कि जो ये कथन है ये किसका है तो आप क्या बताएंगे? तो ये टी पी नन का एक कथन है। क्या कहा है टी पी नन ने? उन्होंने बताया कि सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को ही विस्मृति कहते हैं। तो ये टी पी नन द्वारा कहा गया एक कथन है। अब गाइस अगले वीडियो में हम 2016 जो दिसंबर में UPTET का पेपर हुआ है उसी में cdp के आए हुए प्रश्नों में प्रश्न संख्या 16 से प्रश्न संख्या 30 के प्रश्नों को हम सॉल्व कर रहे होंगे। तो गाइस अगले वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।